गद्योत्सव। इसमें सुनिए doctor S V S S Narayana Raju से उनकी वार्ता, मैं लक्ष्मी, मैं हिजड़ा आत्मकथा में किन्नर जीवन के अनछुए पहलू।
किन्नर समुदाय के अधिकांश बच्चों को जन्म से किसी न किसी किन्नर गुरु के हाथ सौंप दिया जाता है। Laxminarayan Tripathi की भी कहानी कुछ ऐसी ही है। वह अपनी आत्मकथा की आरंभिक पंक्तियों में लिखती हैं, ठाणे में मेरा घर है, याउर की तलहटी के पास। घर की खिड़की से येऊर पर्वत को बिल्कुल बाहों में भर सकते हैं। इतना नजदीक दिखाई देता है मेरे घर की खिड़की और पर्वत। इनके बीच में एक छोटा सा टीला है। हरी आस ओढ़े हुए गाय बखेरू हमेशा चरते हैं, उस पर हमेशा चहल पहल रहती हैं इस टीले पर, और इसीलिए वो जिंदा लगता है। इस जिंदा टीले पर एक पेड़ है, कौन सा है क्या पता, मैंने कभी जानबूझकर जाकर देखा नहीं। अच्छा है, बारहों महीने हरा भरा रहता है, सदा बहार, हवा के साथ लहलहाता है, पर कोई पेड़ नहीं उसके साथ। इस ऊंचे पेड़ का अकेलापन इसीलिए आंखों में खलता है। बहुत बार कलेजे में टीस उठती है। इस पेड़ की तरफ देखते रहने पर मुझे लगता है मेरी जिंदगी भी तो ऐसी ही है, सभी के साथ हूँ फिर भी अकेली। इस कथन से मैं लक्ष्मी ही नहीं बल्कि किन्नर समुदाय के उन तमाम बच्चों की संवेदना प्रकट होती है। दैहिक विसंगति के कारण उस पेड़ की भांति सबके साथ रहकर भी सबसे भिन्न और अकेलापन महसूस करते हैं। Laxminarayan Tripathi का जन्म मध्यवर्गीय ब्राह्मण परिवार में सबसे पहले लड़के राजू के रूप में हुआ। बचपन में डॉक्टर ने लक्ष्मी को पुरुष लैंगिकता की श्रेणी में दर्ज किया। माता-पिता ने भी अपने घर के बड़े बेटे की भांति उसका लालन-पालन किया तथा खूब लाड प्यार के साथ शिक्षा और संस्कार दिए। किंतु लक्ष्मी उर्फ राजू में उम्र के साथ हाव-भाव और चाल-चलन में बदलाव दृष्टिगोचर होने लगे। लक्ष्मी स्वयं जिस लिंग में पैदा हुआ उसमें कतई सहज अनुभूति नहीं था। शारीरिक बदलाव के साथ उसके साथ आसपास के रिश्तेदारों और सहपाठियों के व्यवहार भी ठीक नहीं था। लक्ष्मी के बचपन से लेकर किन्नर समुदाय से जुड़ने और उनके अधिकार प्राप्त तक के सफर के विभिन्न पहलुओं को इस आत्मकथा में उजागर किया गया है। राजू उर्फ लक्ष्मी बचपन में काफी बीमार रहता था, इसके कारण काफी दुबला पतला भी था। सात वर्ष की उम्र में पहली बार रिश्तेदार के लड़कों ने गांव में यौन शोषण किया। लक्ष्मी को डरा धमका कर घर भेज दिया गया कि यदि किसी को बता दिया तो उसकी और अधिक सजा मिलेगी।
लक्ष्मी ने धीरे धीरे अपने जीवन से अनचाहे लड़कों को दूर किया। वह अपनी लैंगिकता से परेशान होकर एक दिन अशोक राव कवि से मिलने जाती है। उन्होंने लक्ष्मी को प्रेरित करते हुए कहा था, तुम एबनॉर्मल नहीं हो बच्चे, नॉर्मल ही हो। एबनॉर्मल है ये हमारे आसपास की दुनिया, ये हमें समझ नहीं सकती, पर तुम उसके बारे में मत सोचो। यहाँ आए हो ना, अब हम मिलकर इसमें से रास्ता निकालेंगे। अब तुम जो कर रहे हो वही करो। अभी तुम बच्चे हो, पढ़ाई करो, डांस सीख रहे वो सीखते रहो, कुछ भी बदलाव लाने की जरूरत नहीं है। इससे स्पष्ट होता है कि समाज और विद्यालय में ऐसे बच्चों के साथ अमानवीय व्यवहार किया जाता है, जिसके कारण लैंगिक विकृति वाले बच्चे मानसिक प्रताड़ना के शिकार बन जाते हैं। लक्ष्मी जैसे समझदार अलैंगिक किशोर को इतनी समस्या का सामना करना पड़ा, यदि इसके साथ सामान्य किन्नर बच्चों की क्या दशा होगी, जिन्हें कोई माता-पिता भी स्वीकार नहीं करते। इस प्रकार के सामाजिक और सहपाठियों के शोषण के साथ लक्ष्मी ने कॉलेज तक की पढ़ाई पूरी की और तन्मयता के साथ भरतनाट्यम का प्रशिक्षण देने की शुरुआत करते हुए आत्मनिर्भरता की तलाश में लगी रही। बहुत सारे किन्नरों या ट्रांसजेंडरों को मजबूरी में ही देह व्यापार की ओर आगे बढ़ना पड़ता है, परंतु Laxminarayan Tripathi अपने बारे में कहती हैं, मैंने बार में काम किया पर सिर्फ डांसर के रूप में। मेरा डांस देखो, अच्छा लगा फिर देखो, पर बस उतना ही। अपने शरीर को किसी के छूने तक नहीं दिया मैंने। बचपन के कुछ साल छोड़ दूं तो अपने शरीर का मैं खुद ही मालिक था, आज भी हूं। राजू का जीवन के शुरुआत से अब Laxminarayan Tripathi बनने की शुरुआत बारे में नृत्य कलाकार बनकर डांस करता है। वही लक्ष्मी अपने साथियों की जिंदगी को देखकर भी अत्यधिक हतोत्साहित होती हैं। जब लक्ष्मी अपने जैसे लोगों से घुलने मिलने और उनके साथ उठते बैठते अपने समुदाय को समझने लगी। किन्नर समुदाय का इतिहास और उनकी संस्कृति का गहन अध्ययन करने के बाद किन्नर बनने का निर्णय ले लेती हैं। अपनी सहेली शबीना के साथ किन्नर गुरु के पास जाती हैं और उन्हें बताती हैं, मुझे चेला बनना है, कम्युनिटी में आना है, पर उसकी एडमिशन फी कितनी है, डोनेशन कितना देना होगा। लता नायक ने कहा, नहीं बेटा, यहाँ फीस नहीं है, डोनेशन नहीं है, तुम्हें दिल से लगता है तो तुम चेला बन सकते हैं। इस प्रकार लक्ष्मी में लता गुरु की शिष्या बन जाती हैं। किन्नर समुदाय की परंपरा अनुसार गुरु जो जन्म की साड़ी भेंट करके अपनी शिष्या के रूप में अपना लिया। सन 2000 में समलंगी से संबंधित धारा 377 के खिलाफ देश भर में आंदोलन शुरू हुआ। तब लक्ष्मी ने टीवी चैनल पर बैठ दिया, तब घर में माता पिता को सारी सच्चाई पता चला। जब लक्ष्मी घर पहुंची तब पिता की पहली प्रतिक्रिया थी, अपनी चौदह पीढ़ियों में ऐसा किसी ने नहीं किया होगा, तुम्हारी बहन की शादी हो गई है, उसके घर वाले क्या कहेंगे। इस प्रकार भारतीय माता पिता का गुस्सा जायज है, जबकि इस प्रकार के बच्चों के साथ मानसिक रूप से सुदृढ़ता के साथ खड़े होने की सख्त आवश्यकता है। किंतु संघर्षशील राजू ने लक्ष्मी बनने का सफर तय ही नहीं किया, बल्कि जन्मजात माता पिता की जिम्मेदारी के साथ किन्नर समुदाय में गुरु शिष्यों की परंपरा रूपी दोनों नावों में सवार होकर आगे बढ़ने का हौसला बनाया। उसने भरतनाट्यम की शिक्षा प्राप्त करके अपनी पहचान स्थापित की थी। मुख्य धारा की समाज में लिंगीय अल्पसंख्यकों को वैसे तो आगे बढ़ने के अवसर ना के बराबर मिले, लेकिन लक्ष्मी जैसे किन्नर ने अपने समुदाय के लिए अनेक अनेक द्वार खोल दिए हैं। लक्ष्मी नारायण ने समय के साथ धन, दौलत और शोहरत तीनों कमाए। मैं हिजड़ा मैं लक्ष्मी आत्मकथा आम परिवार में जन्म लेने वाले किन्नर को जिम्मेदार बेटे की भूमिका का सफल चित्रण करती हैं। इसके अलावा भारतीय किन्नर समुदाय का प्रतिनिधित्व करने वाली राजू से बनी Laxminarayan Tripathi का वास्तविक संघर्ष और उसकी सफलता का उदाहरण को पेश करती हैं। धारा 377 हटाने और भारत में किन्नर समुदाय को तृतीय लिंग का दर्जा व उनके अधिकार दिलाने में किस प्रकार लक्ष्मी और उनके साथियों का संघर्ष रहा, उन तमाम घटनाओं को विस्तार से बताती हैं। इन सब घटनाओं के साथ किन्नर समुदाय की कमियों और रूढ़िवादी सोच के कारण पिछड़ेपन का कारण भी उजागर करती है। लक्ष्मी ने अपनी आत्मकथा में किन्नर रीति रिवाज और सांस्कृतिक जीवन को बखूबी विस्तार पूर्वक ढंग से चित्रित किया है। प्रस्तुत आत्मकथा लक्ष्मी के बचपन से लेकर किशोरावस्था, युवावस्था के साथ प्रौढ़ावस्था का संघर्ष, समर्पण, सफलता, आशा, विश्वास, प्रेरणा और जीवन के उतार चढ़ावों का दस्तावेज है, जो तमाम लोगों को जीवन मूल्य और जीवन की सार्थकता को बनाए रखने का गुर व हुनर सिखाता है। इसमें भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के किन्नरों के जीवन की समानता, असमानता के साथ धार्मिक, आर्थिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक कारणों से किन्नर समुदाय के साथ होने वाले भेदभाव और उनकी यथार्थ स्थिति को Laxminarayan Tripathi ने सफलतापूर्वक चित्रण किया है।
मैं लक्ष्मी मैं हिजड़ा आत्मकथा में किन्नर जीवन के अनछुए पहलू। अभी आप doctor S V S S Narayana Raju से उनकी ये वार्ता सुन रहे थे।